की बात कर अरे सुनिए ना, किस बात के लिए आतंकवादी?
बोले आप क्यों बताएँगे? आप गोडसे को बोलिए आतंकवादी। क्यों नहीं? गांधी को मारा।
गांधी जी की हत्या के लिए ना।
हाँ?
गांधी क्या थे?
गांधी का हत्यारा आतंकवादी नहीं होगा।
तो गांधी क्या थे?
अब सुनिए, गांधी क्या थे?
गांधी राष्ट्रपिता थे।
गांधी एक आदमी नहीं थे।
गांधी देश के राष्ट्रपिता थे।
हाँ अब मैं आ रहा हूं, गांधी राष्ट्रपिता थे, गांधी एक साधारण आदमी नहीं थे।
हाँ। तो न तो गांधी के मारने वाला भी आतंकवादी नहीं।
और वो राष्ट्रपिता क्यों थे? उनकी समाधि पे क्या लिखा? हे राम। जिस दिन आपने लिखा कि राम थे ही नहीं, उस दिन गांधी की आत्मा की हत्या हुई।
तो हे राम तो हे राम के मान तो हे राम के मारने, हे राम के विचारों को मानने वाले को जो मारता है, वो आतंकवादी नहीं।
बोलिए, गांधी की आत्मा का हत्या करने वाला आतंकवादी बड़ा या शरीर को मारने वाला बड़ा? बोलिए, अब बोलिए ना। आप कहिए, आप कहिए आत्मा का हत्यारा आतंकवादी यानी गांधी परिवार आतंकवादी, मैं कहता हूं गोडसे आतंकवादी।
राम के विचारों, राम के विचारों का हत्यारा अगर गोडसे है, तब भी आतंकवादी नहीं।
ठीक है, अब तो बोल दिया गोडसे आतंकवादी, बोला तो सही गोडसे आतंकवादी,
मैंने कहा आप कहो कि राष्ट्रपिता
गोडसे आतंकवादी है ना?
वो बोला बोला, ठीक है, सवाल मैं ले रहा हूं,
की आत्मा का हत्यारा गांधी परिवार आतंकवादी, मैं कहता हूं शरीर का हत्यारा गोडसे आतंकवादी।
गोडसे आतंक है ना?
बोलिए, बोलिए,
लेकिन एक सेकेंड, एक सेकेंड, देखिए
मैं भी कह रहा हूं हाफिज सईद आतंकवादी।
कहिए आत्मा का हत्यारा गांधी परिवार आतंकवादी। बोलिए, राष्ट्रपिता वो अपने विचार से है, राष्ट्रपिता शरीर से नहीं है,
मैं भी कह, अरे गांधी परिवार ने जितनी कुर्बानियां इस देश के लिए दी है ना साहब, आप
एक देखिए,
दो हाथ पांव दो उससे
अपने नेताओं की
देखिए
नहीं है।
कुर्बानियां बता दीजिए, श्यामा प्रसाद की कुर्बानी बता दीजिए।
मुझे मुझे बीच में आना पड़ेगा। देखिए अब आप अन्याय कर रहे हैं, बाकी लोगों को बोलने दीजिए। Shadab Chouhan वहां पे इंतजार कर रहे हैं, आचार्य प्रमोद कृष्णम इंतजार कर रहे हैं, यहां मेरे साथ कई एक्सपर्ट्स बैठे हुए हैं, वो भी कुछ कहना चाहते हैं, उनकी भी मैं राय लूंगा।
नहीं, मैं तो कुछ उगलवा रहा था इनसे।
Shadab Chouhan, जब ओवैसी कहते हैं कि इस देश में मुसलमान तो वोट बैंक था ही नहीं, सिर्फ Hindu Vote Bank है, और हम देखते हैं कि इस देश की राजनीति के अंदर केंद्र बिंदु हिंदू किस तरह से बन गया है, और आप कहते हैं कि हम निजाम मुस्तफा का शासन लेके आना चाहते हैं, तो फिर आपका आपकी पॉलिटिकल लाइफ कैसे आगे बढ़ेगी जब आप ये बात बोलते हैं?
बिल्कुल अमी बिल्कुल अमीश जी, अभी सुधांशु जी ने कहा कि कोई नियो हिंदू है और हिंदुत्व तो हमेशा रहा। देश का प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री संविधान की शपथ लेता है। मैं कह रहा हूं कि नमाज भी सरकारी पैसे पर इफ्तार पार्टी क्यों हो और दीपावली क्यों हो, पैसा जनता का बर्बाद क्यों हो? मुख्यमंत्री ने संविधान की शपथ ली लेकिन वो दिवाली मना रहे थे।
अच्छा एक बात बताइए,
नहीं, टेन सेकंड, टेन सेकंड दूसरी बात यह है कि मैं तो यह चाह रहा हूं कि न्याय की बात हो, जिस तरह गांधीवाद की बात हुई, सावरकर की बात हुई, इन्होंने सावरकर को यह कहते हैं कि वीर थे, जिस तरह जिन्ना गलत हो सकते हैं उसी तरह सावरकर भी गलत हैं।
जी जी जी,
क्या श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी गठबंधन नहीं किए थे?
अच्छा एक सेकेंड, अब मैं मैं ना एक रामचंद्र गुहा है, बड़े प्रबुद्ध व्यक्ति हैं, हालांकि वो अपने आप को हिस्टोरियन कहते हैं। उन्होंने लिखा, if the prime minister wants to pray in a temple he should do so privately and without cameras in attendance. These public displays at state expense they demean his office. मतलब कुल मिलाकर उनका कहना है कि प्राइवेटली उनको पूजा अर्चना करनी चाहिए। जो केदारनाथ में प्रधानमंत्री पूजा अर्चना कर रहे थे वो स्टेट के पैसे का आ, स्टेट के पैसे को बर्बाद करती है। इस बात से सहमत है आप?
बिल्कुल सहमत हूं। इसलिए हाँ
इस बार अब अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। <laughs> तो फिर मैंने ये लिखा और मुझे लगा जो लोग मुझे फॉलो करते हैं वो देख रहे होंगे, मैंने लिखा कि जो पूर्व प्रधानमंत्री इस देश के अंदर इफ्तार पार्टियां देते थे, क्या वो विदाउट कैमरा होती थी? बताइए ना, क्या
सरकारी
हाँ मैं, मैं
वो
पैसे से नहीं होती थी।
बताऊंगा, बताऊंगा, जवाब दे रहा हूं मैं, जवाब दीजिए।
सवाल का जवाब दीजिए, सवाल का जवाब दीजिए। ना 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 भाई साहब, हाँ जवाब जी जी,
सुनिए सु, नहीं जवाब सुनिए ना, जवाब सुनिए। वो सुनिए, मुसलमानों को बलि का बकरा बनाकर पाखंड था, वो पाखंड था, वो पाखंड था, मैं उसके भी खिलाफ हूं।
ना ना मैं कोई बलि का बकरा किसी को नहीं बना रहा। अरे अरे जी, अरे जी, दीपावली में बकरे का क्या काम, बकरे को बाहर रखिए थोड़ा, अभी बात करते हैं ना।
नहीं तो नहीं, बकरे का काम हमारे लिए, हम खा रहे हैं ना, बकरे का काम और नहारी का काम हमारे लिए है
ना ना सब देखिए, मुझे लगता है मुझे लगता है संवाद करना चाहिए। देखिए आप भी चिल्लाए, ये भी, हम भी चिल्लाएं, दो मेहमान भी चिल्लाएं।
जी।
तो मेरा सवाल यह है, आपने बोला कि बिल्कुल सही कहा आपने, एकदम मतलब उस ट्वीट को समझा भी नहीं पूरी तरह से, बोला बिल्कुल सही कहा, कुछ नरेंद्र मोदी के खिलाफ आ रहा है, कुछ केदारनाथ मंदिर के अगेंस्ट में आ रहा है, तो हम बोल देते हैं हाँ बिल्कुल सही कहा। मैं आपसे पूछता हूं, क्या स्टेट एक्सपेंसेस का खर्चा तब नहीं होता था जब पूर्व प्रधानमंत्री मंत्री इफ्तार की पार्टियां करते थे, तब नहीं होता था क्या? तब कैमरा नहीं आता था? बताइए ना इस बात को।
वही मैं वही तो कह रहा हूं,
तब भी कैमरा आता था, लेकिन अब तकलीफ यह होती है कि केदारनाथ पे कैमरा जाता है, अब तकलीफ यह होती है कि काशी विश्वनाथ में जब कॉरिडोर बन रहा होता है तब कैमरा जाता है। तकलीफ इस बात की होती है।
तकलीफ इस तकलीफ इसलिए होती है कि गरीब मर रहा है आज, तकलीफ इसलिए होती है।
देखिए देखिए,
और पहले पहले जो इफ्तार पार्टी होती थी वो मुसलमानों को बेवकूफ बनाने का नाटक था।
हाँ, इफ्तार पार्टी, इफ्तार पार्टी, इफ्तार पार्टी में जब मांस, जब मांस चलता था तब गरीब नहीं मर रहा होता था, तब भारत सोने की चिड़िया था।
पहले मुसलमानों को बेवकूफ बना, अब हिंदुओं को बेवकूफ बना रही bjp. bjp हिंदुओं को बेवकूफ बना रही है, bjp हिंदुओं को बेवकूफ बना रही है,
इलॉजिकल बात करते हैं आप, ठीक है।
तो राजनीति बदलने
और देश का पैसा मंदिरों पर लगे ये उचित नहीं है।
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, Sudhanshu Trivedi,
ये
राम के नाम पर डकैती नहीं हुई,
एक सेकंड, अवनीश अवस्थी माफ करिए, बोलिए
अमीश अमीश जी, स्वाधीनता के पश्चात सोमनाथ मंदिर के पुनर्निर्माण की बात आई और हमारे प्रथम प्रधानमंत्री ने कहा कि नहीं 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 नहीं, हमारे खर्चे से नहीं होगा। बाकायदा वहां पर मुंशी जी ने और सरदार पटेल ने मिलकर के, राजेंद्र प्रसाद जी ने मिलकर के उस सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण, एक राजनीति का पक्ष वो था। बाकी सारी चीजें होती थी, बाकी सारी चीजें होती थी और किस किस तरीके से होती थी आप कहेंगे तो मैं उसका खुलासा भी कर सकता हूं। 97 ब्लंडर्स ऑफ जवाहरलाल नेहरू आप पढ़ लीजिए जाकर के। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जहां सावरकर और जिन्ना की तुलना करते हुए शादाब कह रहे थे, बाबा साहब अंबेडकर के बारे में तो जानते हैं ना, और उनको उन, उनको आज की डेट में, इससे पहले तो खूब क्रिटिसाइज किया कांग्रेस ने भी, कम्युनिस्टों ने भी।
जी।
उन्होंने कहा है कि जिन्ना और सावरकर की सोच में सिर्फ एक कॉमन था कि वो ये कहते थे कि दोनों की अलग-अलग पहचान है। जहां जिन्ना अलग मान, अलग देश की मांग कर रहे थे, वहां सावरकर ने खुलेआम कहा, खुलेआम कहा कि नहीं, मुसलमान और हिंदू इसी देश में
गलत,
नहीं, बिना बिना गांधी जी और पटेल के
रहेंगे। बाकायदा बाबा साहब अंबेडकर, बाबा
मैं इसका जवाब दूं।
देश बदल ही नहीं सकता था, यह असंभव है।
साहब अंबेडकर के शब्द हैं ये,
और सावरकर ने
बाबा साहब
आप बाबा साहब अंबेडकर के शब्द हैं ये।
बुनियाद रखी है, हिंदू महासभा और जिन्ना के गठबंधन ने देश को तोड़ा है, हिंदू महासभा और जिन्ना के गठबंधन ने देश को तोड़ा है।
और मैं, मैं कहता हूं आप खुली पूरी डिबेट करा लीजिए, पूरी डिबेट। हिंदू महासभा ने, हिंदू महासभा ने बाकायदा रेजोल्यूशन पास किया अपनी साधारण
नहीं, नहीं, नहीं गलत बात। क्विट इंडिया मूवमेंट में
अंबेडकर साहब ने
सभा में।
कहा थे?
मैं
क्विट इंडिया मूवमेंट में
कहा कि
मैं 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 आज
कहा
जिन्ना और
सावरकर उसके
के मैं आज के
सावरकर एक
अध्यक्षता कर रहे थे।
विषय पर आता हूं, मैं आज के विषय पर आता
सोच के थे और दोनों टू नेशन
सावरकर ने कहा
हूं
नहीं, नहीं, टू टू नेशन थ्योरी का समर्थन किया हिंदू महासभा ने,
कि हिंदू महासभा पाकिस्तान के निर्माण का विरोध करेगी और
जी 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 जी।
और
मैं आचार्य
जबरदस्त विरोध करेगी।
टू नेशन थ्योरी का समर्थन।
आचार्य जी के पास जा रहा हूं, फिर सुधांशु आपके पास आता हूं। आचार्य जी, कांग्रेस समझती है कि राजनीति का केंद्र बिंदु हिंदू है, तभी आप कांग्रेस में हैं, नहीं तो कांग्रेस में क्यों होते? कांग्रेस समझती है इस बात को, लेकिन मुश्किल तब हो जाती है, हालांकि एक फ़िल्म आई थी अंदाज अपना अपना, मैं उसको कोट कर रहा हूं यहाँ पर। आप बोलेंगे कि फ़िल्म का क्या काम है, उसमें एक डायलॉग होता था गलती से मिस्टेक हो गया। वो जो था वो एक बेवकूफ़ी कर देता था कोई, तो कहता था गलती से मिस्टेक हो गया। तो कांग्रेस पार्टी <coughs> गलती से मिस्टेक कर देती है। मैं बोलता हूं क्यों। अब जैसे गोवर्धन पूजा आई तो उस पर सब नेताओं ने विश करा, राहुल गांधी जी ने भी विश किया, लेकिन उसके अंदर बोला सब धर्मों का सम्मान होना चाहिए। क्या आप, क्या आपको लगता है इस देश का हिंदू सब धर्मों का सम्मान नहीं करता? क्या कांग्रेस पार्टी को ऐसा लगता है? ये गाइडेंस देने की क्या जरूरत थी?
देखिए अमित जी, अमित जी मुझे थोड़ा सा वक्त दीजिएगा।
जी,
<clears throat> पहली बात तो यह है कि सुधांशु जी ने कहा कि शिवसेना कांग्रेस से मिल गई तो वो अपवित्र हो गई, शिवसेना और कांग्रेस पे।
मेरे सवाल का भी जवाब।
हाँ मैं दूंगा।
जी,
और इन्होंने कहा कि कांग्रेस ने मुस्लिम लीग से समझौता किया। भाई हिंदुस्तान के अंदर हमारे जवानों को शहीद करने वाले पाकिस्तान का राग अलापने वाली महबूबा मुफ्ती को मुख्यमंत्री आपने बनाया। अगर महबूबा मुफ्ती की पीडीपी से आप मिल करके भी देशभक्त रह सकते हैं तो कांग्रेस भी मुस्लिम लीग से समझौता करके देशभक्त रह सकती है।
मैं I can answer it.
Number एक। नंबर टू, नंबर टू, अब मैं पूछना चाहता हूं, हिंदू की बात आ रही है भाई, हाथरस में जिस, मैं आऊंगा, हाथरस में जिस लड़की के साथ बलात्कार हुआ वो भी हिंदू थी, उसके बलात्कार करने वाले अपराधियों को बचा रही थी इनकी सरकार, क्या वो हिंदू नहीं थी?
मे, मेरे सवाल का भी जवाब आ जा रहा है जी।
क्यों ऐसा कर रहे थे?
तो गो, नहीं नहीं, एक मुझे बताइए, अगर मैं मैं ये सवाल पूछता हूं, अगर कोई और क्रिसमस आए, ईद आए, उस तब भी इस तरह के विचार लिखे जाते हैं?
उन्नाव में
मैं जानने की कोशिश कर रहा हूं। ये गोवर्धन पूजा पे क्यों लिखा गया? भगवान श्री कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत के नीचे सभी को सुरक्षा दी थी, आज भी बिना भेदभाव के सभी को सुरक्षा करनी होगी। धर्म मजहब जाति के नाम पर भारत को बांटना बंद करो।
ये गोवर्धन गिरी के जमाने में धर्म मजहब कौन सा था ये बताइए।
कौन बांट रहा है धर्म और
bjp बांट रही है।
अच्छा गोवर्धन पर्वत, वैसे ये तो बताइए आचार्य जी, आप तो ज्ञानी है, परम ज्ञानी है।
हाँ, आप तो ज्ञानी हो, तो राहुल गांधी ज्ञान दीजिए ना।
गोवर्धन गोवर्धन पर्वत जब उठाया था भगवान कृष्ण ने, तब कौन सी जाति कौन से धर्म होते थे?
संप्रदाय कौन से?
देखिए, राहुल गांधी जी ने जो ट्वीट किया है, उन्होंने ये कहाँ कहा कि हिंदू सांप्रदायिक है। उन्होंने कहा, एक अच्छी बात कही है कि जाति और धर्म सबको साथ लेके चलना चाहिए, तो कोई गुनाह नहीं किया राहुल गांधी ने। आप इसमें जबरदस्ती अपनी बात क्यों घूस रहे हैं? दूसरा, मेरी बात जो हो रही थी पूरा पूरा होने, अमीश जी होने दो।
नहीं, मैं तो राहुल जी की बात बता रहा हूं, मैं अपनी बात क्यों बता रहा हूं? जी।
उन्नाव में जो लड़की के साथ बलात्कार हुआ वो भी हिंदू थी, विवेक तिवारी मारा गया वो भी हिंदू था, और सुबोध सिंह इंस्पेक्टर मारा वो भी हिंदू था, और खुशी दुबे जो है वो अभी बिना गुनाह के जेल है वो भी हिंदू है।